हेलो एवरीवन, अगर आप इस बार क्लास ट्वेल्थ psychology यानी मनोविज्ञान का एग्जाम देने वाले हैं तो आपके लिए क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, क्योंकि हम लोग डेली की तरह आज की इस क्लास में हम लोग psychology का बहुत ही इंपॉर्टेंट मॉडल सेट को कवर करने वाले हैं। और आज की इस मॉडल सेट में जितने भी सारे क्वेश्चन कवर करेंगे ये सारे क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में एज it is पूछे जाएंगे, तो आपको एक भी क्वेश्चन को मिस नहीं करना है, आपको सारे क्वेश्चन को लास्ट तक देखना है। जी हाँ, और आपको क्लास में साथ साथ में आंसर बता देना कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, अगर नहीं पता है आपको तो साथ में नोट कर लेना है। और क्लास अच्छी लगी आपको तो लाइक कर देना है, अपने दोस्तों में आपको शेयर कर देना है। और जो भी स्टूडेंट इस चैनल पे नए आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना है, ताकि जितने भी क्लासेस हो सबका नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल सके और आप टाइम पे क्लास को कर सके। जी हाँ, और मैंने टेलीग्राम का लिंक डाल दिया, आपको टेलीग्राम के लिंक को क्लिक करके जुड़ जाना है। मैंने लाइव कमेंट में भी पिन कर दिया, आप वहाँ से भी डायरेक्टली जुड़ सकते हैं। जी हाँ, क्योंकि जितनी भी क्लासेस होती है सबका लिंक टेलीग्राम पे डाल दिया था, आप वहां से डायरेक्टली क्लास में ज्वाइन हो सकते हैं। अगर आप Model Paper का सब्जेक्टिव क्वेश्चन का सोल्यूशन चाहते हैं तो आपको टेलीग्राम में जुड़ जाना है और वहाँ पे आपको मैसेज कर देना है, वहाँ पे आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। फिलहाल तो हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन आंसर की ओर चलेंगे और जिनको भी हमें क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर पता होगा आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। क्या बोला जा रहा है, प्राथमिक मानसिक योग्यता का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? जी हाँ, किसने प्राथमिक मानसिक योग्यता का सिद्धांत प्रस्तुत किया है वो आपको राइट आंसर बताने हैं। चलिए तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? Very good, option number C हो जाएगा, नहीं थर्स्टन ने प्रस्तुत किया। चलिए तो आप क्वेश्चन नंबर टू को देखिए क्या बोला जाए क्वेश्चन नंबर टू में, और राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। निम्नांकित में से किसे मनोवैज्ञानिक विशेषता में सम्मिलित नहीं किया जाता है? जी हाँ, तो किसको सम्मिलित नहीं किया जाता है, यहाँ पे टू का राइट आंसर आपको बताने हैं। तो वेरी गुड, यहाँ पे टू का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं प्रेक्षण को। चलिए तो क्वेश्चन नंबर थ्री देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, मानसिक उम्र मापक है। जी हाँ, तो किसका मानसिक उम्र मापक है? तो थ्री का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं बुद्धि के निरपेक्ष स्तर का। चलिए अब क्वेश्चन नंबर फोर को देख लीजिए क्या बोला जाए क्वेश्चन नंबर फोर में, आनंद सिद्धांत निर्देशित होता है। जी हाँ, तो किससे निर्देशित होता है? फोर का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं इधर से। चलिए आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर फाइव और राइट आंसर कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा क्वेश्चन नंबर फाइव का। जी हाँ, तो स्क्रीन पे आ चुका है क्वेश्चन, क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन प्रतिरक्षा मनोरचना है? जी हाँ, तो कौन प्रतिरक्षा मनोरचना है? फाइव का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं इनमें से सभी। चलिए अब क्वेश्चन नंबर सिक्स को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, व्यक्तिगत सिद्धांत के विशेषक उपागम का अग्रणी है। जी हाँ, तो कौन है? तो सिक्स का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं ऑलपोर्ट। चलिए तो आप क्वेश्चन नंबर सेवन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, किसने आदर्श सकारात्मक आदर का संप्रत्यय दिया? जी हाँ, तो किसने दिया है? तो सेवन का right answer option number B बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं फ्राइड ने दिया है। चलिए तो आप क्वेश्चन नंबर एट को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है एट में, और राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए कौन सा ऑप्शन एट का करेक्ट होगा। टाइप सी व्यक्तित्व का प्रतिपादन किसने किया? जी हाँ, तो किसने किया है टाइप सी व्यक्तित्व का प्रतिपादन? तो एट का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं मॉरिस ने। चलिए आप क्वेश्चन नंबर नाइन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है, व्यक्तित्व विकास का सही क्रम है। जी हाँ, तो कौन सा व्यक्तित्व विकास का सही क्रम है? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं इदम अहम प्राहम। चलिए आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर टेन क्या बोला जा रहा है, व्यक्तित्व का कारक विश्लेषण सिद्धांत का प्रतिपादक कौन है? जी हाँ, तो कौन इसके प्रतिपादक है? तो टेन का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं कैटेल। चलिए आप क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखेंगे और आप लोग राइट आंसर बताइएगा कौन सा ऑप्शन इलेवन का करेक्ट होगा। जी हाँ, आ चुका है क्वेश्चन स्क्रीन पे, रेवेन का प्रगतिशील मात्रिक परीक्षण है। जी हाँ, तो कैसा परीक्षण है? तो इलेवन का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं इनमें से कोई नहीं। जी हाँ, क्योंकि वो क्या है, अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण है। चलिए तो आप क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। संवेगात्मक बुद्धि के तत्वों में निम्नलिखित में से किसे नहीं रखा जा सकता है? जी हाँ, किसको नहीं रखा जा सकता है? तो ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं दूसरों दूसरे को धमकी देना। चलिए अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। मानसिक लब्धि पद को किसने सर्वप्रथम प्रस्तुत किया? जी हाँ, तो किसने प्रस्तुत किया? तो थर्टीन का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं टर्मन ने। चलिए तो आप देख लेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या बोला जाए फोर्टीन में। वेरी गुड, यहाँ पे राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। नए एवं मूल्यवान विचारों को देने की क्षमता को कहा जाता है। जी हाँ, तो क्या कहा जाता है? तो फोर्टीन का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं सृजनशीलता कहा जाता है। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है फिफ्टीन में। निम्नलिखित में से कौन सांस्कृतिबद्ध बुद्धि परीक्षण है? जी हाँ, कौन सा है यहाँ पे? तो फिफ्टीन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं बी ने साइमन परीक्षण। चलिए अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। थॉर्नडाइक के अनुसार बुद्धि के कितने प्रकार हैं? जी हाँ, तो कितने प्रकार हैं? तो सिक्सटीन का right answer option number D बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, नहीं तीन हो जाएगा। चलिए तो आप क्वेश्चन नंबर सेवनटीन को देखिए, क्या बोला जाए सेवेंटी में, और राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। व्यक्तित्व का विश्लेषणात्मक सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? जी हाँ, तो किसने प्रतिपादित किया? तो सेवनटीन का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं फ्राइड ने। चलिए आप क्वेश्चन नंबर एटीन को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। असामान्य व्यवहार तथा सामान्य व्यवहार में अंतर होता है। जी हाँ, तो किसका अंतर होता है? तो एटीन का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं मात्रा का। चलिए आप क्वेश्चन नंबर नाइनटीन को देख लीजिए, निम्नांकित में से कौन काय रूप विकार है? जी हाँ, कौन सा काय रूप विकार है? तो नाइनटीन का right answer option number D correct हो जाएगा इनमें से सभी। चलिए आप देख लेंगे next question, question number twenty क्या बोला जाए ट्वेंटी में, और राइट आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। उत्पीड़न भ्रम शक्ति एक लक्षण है। जी हाँ, तो किसका एक लक्षण है? तो ट्वेंटी का right answer option number C बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी काय रूप विकार का लक्षण है। चलिए आप क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन को देख लीजिए, निम्नलिखित में कौन बुलिमिया विकार है? जी हाँ, कौन बुलिमिया एक बार है विकार है? तो ट्वेंटी वन का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं भोजन विकार। चलिए आप क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। मानसिक दुर्बलता का मुख्य कारण है। जी हाँ, तो क्या मुख्य कारण है मानसिक दुर्बलता का? तो ट्वेंटी टू का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा इनमें से सभी। चलिए अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देख लीजिए, क्या बोला जाए ट्वेंटी थ्री में, और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। बाजार या सार्वजनिक स्थलों में स्थलों से आयुक्त संगत भय को कहते हैं। जी हाँ, तो क्या कहते हैं? तो ट्वेंटी थ्री का right answer option number C बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं एग्रोफोबिया कहते हैं। चलिए अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। किसने सर्वप्रथम स्वीकार किया कि द्वंद्व एवं अंतर्वैयक्तिक संबंधों में बाधा मानसिक विकारों के महत्वपूर्ण कारण है? जी हाँ, किसने स्वीकार किया? तो ट्वेंटी फोर में right answer option number B बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं जॉन वेयर ने। चलिए अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। शेल्डन के अनुसार किस प्रकार के शारीरिक बनावट के व्यक्ति आपराधिक व्यवहार अधिक करते हैं? जी हाँ, तो किस प्रकार के व्यक्ति? तो ट्वेंटी फाइव में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं मैसोमॉर्फिक। चलिए अब क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स देख लेंगे हम लोग, क्या बोला जाए ट्वेंटी सिक्स में। चलिए राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। डायग्नोस्टिक एंड स्टेटिस्टिकल मैनुअल का प्रकाशन है। जी हाँ, तो कौन सा प्रकाशन है, यानी किसने प्रकाशन किया है? तो 26 का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, अमेरिकन मनोचिकित्सा संघ द्वारा। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 27 देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। निम्नांकित में कौन दुश्चिंता विकार नहीं है? कौन दुश्चिंता विकार नहीं है? तो 27 का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, मनोविच्छेदी पहचान विकार। चलिए आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 28 क्या बोला जाए 28 में, और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। जी हाँ, तो क्वेश्चन स्क्रीन पे आ चुका है। मनोगत्यात्मक चिकित्सा विधि के प्रतिपादक है। जी हाँ, कौन इसके प्रतिपादक हैं? तो 28 का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, फ्रायड। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 29 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। अल्बर्ट एलिस ने निम्नांकित में किस चिकित्सा प्रविधि का प्रतिपादन किया है? जी हाँ, कौन सी चिकित्सा प्रविधि है? तो 29 का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, रेशनल इमोटिव चिकित्सा। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 30 देखिए क्या बोला जा रहा है। रोगी केंद्रित चिकित्सा में चिकित्सक जी हाँ क्या करता है? तो thirty right answer option number D बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, रोगी को स्वयं समस्या को समझने तथा समाधान करने का अवसर देता है। चलिए तो आप देख लेंगे next question, question number thirty one, और आप लोग राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन 31 का करेक्ट होगा। जी हाँ, स्क्रीन पे आ चुका है क्वेश्चन, क्या बोला जा रहा है? प्राणायाम का अर्थ होता है। जी हाँ, तो क्या होता है अर्थ? तो 31 का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, श्वास प्रश्वास का नियम। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 32 देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। निम्नांकित में कौन आयुर्विज्ञान चिकित्सा नहीं है? तो कौन आयुर्विज्ञान चिकित्सा नहीं है? तो 32 का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, सेवार्थी केंद्रित चिकित्सा। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 33 देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। सीखने के सिद्धांत का प्रयोग होता है। जी हाँ, तो किसमें होता है? तो 33 का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, व्यवहार चिकित्सा में। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 34 को देख लीजिए क्या बोला 34 में, और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन 34 का करेक्ट होगा। फ्रायड द्वारा प्रतिपादित मनोविश्लेषण विधि के संबंध में कौन सा कथन सही है? जी हाँ, तो कौन सा कथन सही है? तो 34 का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, उपयुक्त सभी। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 35 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। करिश्मा ने किस प्रकार के व्यक्तित्व को साइक्लोइड कहा जाता है? जी हाँ, तो किस प्रकार के व्यक्तित्व को कहा जाता है? तो 35 में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, स्थूलकाय प्रकार के व्यक्ति को। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 36 को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। सामूहिक अवचेतन की अवधारणा को कहा जाता है। जी हाँ, तो क्या कहा जाता है? तो 36 में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, आद प्रारूप कहा जाता है। चलिए तो आप क्वेश्चन नंबर 37 देख लेंगे क्या बोला जाता है 37 में, और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन 37 में करेक्ट होगा। हंस सेली ने तनाव के बारे में कहा है। जी हाँ, क्या कहा है तनाव के बारे में? तो 37 का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, तनाव एक अवशिष्ट अनुक्रिया है। अब क्वेश्चन नंबर 38 को देख लीजिए, निम्न में से कौन सामान्य अनुकूलन संलक्षण से के चरण है? जी हाँ, कौन है? तो 38 का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, प्रतिरोध। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 39 को देख लीजिए, सामान्य अनुकूलन संलक्षण या जी ए एस के संपत्तियों को किसने प्रस्तुत किया? जी हाँ, किसने प्रस्तुत किया है? तो 39 का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, हैंस सेली ने। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 40 को देख लेंगे क्या बोला जा रहा है 40 में।
विचारों, प्रेरणाओं, आवश्यकताओं एवं उद्देश्यों के परस्पर विरोध के फलस्वरूप पैदा हुई विक्षोभ या तनाव की स्थिति क्या कहलाती है? जी हाँ, तो क्या कहलाती है? तो फोर्टी का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं द्वंद्व कहलाती है। चलिए आप क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। भिड़ो या भागो अनुक्रिया का संबंध है। जी हाँ, तो किससे संबंध है? तो फोर्टी वन का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं कैनन से संबंध है। चलिए आप देख लेंगे क्वेश्चन फोर्टी टू क्या बोला जा रहा है। तनाव के मुख्य स्रोत कौन है? जी हाँ, तो तनाव के मुख्य स्रोत कौन है? तो फोर्टी टू का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा इनमें से सभी। चलिए तो आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन फोर्टी थ्री क्या बोला जा रहा है। फोर्टी थ्री, जब व्यक्ति अपनी आवश्यकता की तुष्टि के लिए बाह्य कारकों के साथ उचित समन्वय स्थापित करता है तो उसे कहा जाता है। जी हाँ, तो उसे क्या कहा जाता है? तो फोर्टी थ्री का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं समायोजन कहा जाता है। चलिए तो अब क्वेश्चन फोर्टी फोर को देख लीजिए। हेंस शैली ने स्वीकारात्मक तनाव को कहा है। जी हाँ, तो क्या कहा है? तो फोर्टी फोर का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं यूस्ट्रेस कहा है। चलिए तो अब क्वेश्चन फोर्टी फाइव को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। बर्न आउट अवस्था कहते हैं। जी हाँ, किसको बर्न आउट अवस्था कहते हैं? तो फोर्टी फाइव का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं शारीरिक तथा मनोवैज्ञानिक क्षीणता को। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन फोर्टी सिक्स क्या बोला जाए फोर्टी सिक्स में। चलिए तो यहाँ पे राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। सामान्य अनुकूलन संलक्षण की अवस्था किस अवस्था में व्यक्ति बीमार हो जाता है? जी हाँ, तो कौन सी अवस्था में? तो ऑप्शन नंबर सी है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं परिश्रांति। चलिए आप क्वेश्चन फोर्टी सेवन को देख लीजिए। निम्नांकित में से किसमें सदस्यों में पूरक कौशल होता है? जी हाँ, तो किसमें होता है? तो फोर्टी सेवन में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, दल में। चलिए आप क्वेश्चन फोर्टी एट को देख लीजिए। आक्रमण का मूल प्रवृत्ति सिद्धांत किसके किसने प्रतिपादित किया? जी हाँ, किसने प्रतिपादित किया? तो फोर्टी एट का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, फ्राइड ने। चलिए आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन फोर्टी नाइन क्या बोला जाए फोर्टी नाइन में। चलिए तो आ चुका है क्वेश्चन स्क्रीन पे। पर्यावरणीय समस्या है। जी हाँ, कौन सी पर्यावरणीय समस्या है? फोर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, उपयुक्त सभी। चलिए आप क्वेश्चन फिफ्टी को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। आक्रमण के सामाजिक यानी शिक्षण सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? जी हाँ, तो किसने किया है? तो यहाँ पे फिफ्टी का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं बंडूरा तथा उनके सहयोगी ने। जी हाँ, अगर आपने अब तक क्लास को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। जी हाँ, और अभी क्लास के आपको लास्ट तक बने रहना है, क्योंकि हम लोग इस क्लास में टोटल सेवेंटी क्वेश्चन करेंगे और ये सेवेंटी क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसा कि मैंने आपको बता दिया, हमसे बहुत सारे क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जाएंगे, तो आपको क्लास के लास्ट तक बने रहना है और क्लास को आपको लाइक कर देना है, अपने दोस्तों में आपको शेयर करना मत भूलना है। चलिए तो आप क्वेश्चन फिफ्टी वन को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। और अगर आप सब्जेक्टिव model paper का सॉल्यूशन चाहते हैं तो आप लोग टेलीग्राम में जुड़ जाइए और वहाँ पे मैसेज कीजिए, मैं वहाँ पे आपको प्रोवाइड करा दूंगा। चलिए आप क्वेश्चन फिफ्टी वन का राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। छात्र परामर्श का संबंध है। जी हाँ, तो किससे संबंध है? तो फिफ्टी वन का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं शैक्षिक जीवन को प्रभावित करने वाली समस्याओं से। चलिए आप क्वेश्चन फिफ्टी टू को देख लीजिए। संचार कौशल के लिए कौन सा कौशल अनिवार्य नहीं है? जी हाँ, तो कौन सा कौशल अनिवार्य नहीं है? तो फिफ्टी टू का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं और शाब्दिक संचार। चलिए आप क्वेश्चन फिफ्टी थ्री को देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। दूसरे के आईने में अपने को झांकने का भाव किस कौशल को दर्शाता है? जी हाँ, कौन सी कौशल है? तो फिफ्टी थ्री का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं समानुभूति। चलिए आप क्वेश्चन फोर्टी फिफ्टी फोर को देख लेंगे क्या बोला जाए फिफ्टी फोर में। वेरी गुड, यहाँ पे राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। समय प्रबंध कौशल है। जी हाँ, कैसा कौशल है? तो यहाँ पे फिफ्टी फोर का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं वैयक्तिक। चलिए आप क्वेश्चन फिफ्टी फाइव को देख लीजिए।
कौशल के बारे में कौन कथन सही है? जी हाँ, तो कौन सा कथन सही है? तो 55 का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, कौशल को प्रशिक्षण से अर्जित किया जा सकता है। चलिए आप क्वेश्चन 56 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। बंडूरा ने सर्प दुर्भीति को दूर करने के लिए किस प्रविधि का उपयोग किया है? जी हाँ, तो कौन सी प्रविधि है? तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं मॉडलिंग। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 57 को देख लीजिए, क्या बोला जाए 57 में, और राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। पतंजलि के प्रसिद्ध योग सूत्र में योग के मार्ग हैं। जी हाँ, कितने मार्ग हैं? तो 57 का ऑप्शन नंबर डी सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं 8। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 58 को देखिए, क्या बोला जा रहा है। स्वप्न विश्लेषण का उपयोग किस चिकित्सीय विधि में होता है? जी हाँ, तो कौन सी चिकित्सीय विधि में होता है वो आपको राइट आंसर बताने हैं। यहाँ पे 58 का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, नहीं मनोगत्यात्मक गत्यात्मक चिकित्सा में। चलिए आप क्वेश्चन 59 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। निम्नलिखित कथन में कौन सही है? जी हाँ, तो कौन सा कथन सही है? तो 59 में ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं मनोवृत्ति की तीन घटक हैं, संज्ञान, भाव तथा व्यवहार। चलिए तो आप देख लेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 60 क्या बोला जाए 60 में, और यहाँ पे राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन 60 का करेक्ट होगा। मनोवृत्ति का निर्माण निम्नांकित में से किस कारक द्वारा प्रभावित नहीं होता है? जी हाँ, कौन सा कारक है? तो 60 का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं श्रोता की विशेषताएं। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 61 देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। पूर्वाग्रह की सबसे बड़ी पहचान है। जी हाँ, तो क्या सबसे बड़ी पहचान है? तो 61 का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं वैर भाव। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 62 को देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। मनोवृत्ति परिवर्तन के संतुलन सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। जी हाँ, तो कौन इसके प्रतिपादक हैं? तो 62 का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं फ्रिट्ज हाइडर। चलिए आप क्वेश्चन देख लेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 63 क्या बोला जाए 63 में, और यहाँ पे राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। संज्ञानात्मक और संवादिता की उत्पत्ति कब होती है? जी हाँ, कब होती है? तो 63 में ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं जब व्यक्ति के सामने दो विरोधात्मक सूचनाएं होती है। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 64 देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है। मनोवृत्ति निर्माण के सांस्कृतिक कारक की भूमिका पर बल दिया है। जी हाँ, किसने दिया है? तो 64 में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाने बंडूरा ने। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 65 देख लीजिए, क्या बोला जा रहा है 65 में, और यहाँ पे राइट आंसर बताइए। फ्रिट्ज हाइडर का संतुलन पीओएक्स मॉडल में वो प्रतिनिधित्व करता है। जी हाँ, तो किसको प्रतिनिधित्व करता है? तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं दूसरे व्यक्ति को। आप देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 66 क्या बोला 66 में, और यहाँ पे राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। दो व्यक्तियों के समूह को कहा जाता है। जी हाँ, तो क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं प्राथमिक समूह कहा जाता है। चलिए आप देख लेंगे next question, question number 67 क्या बोला जाए 67 में, और यहाँ पे राइट आंसर बताइए। एक संदर्भ समूह के लिए सर्वाधिक वांछित अवस्था क्या है? जी हाँ, क्या है? तो 67 का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, नहीं समूह का प्रभाव। चलिए आप देख लेंगे next question, question number 68, और आप लोग राइट आंसर बताइए कौन सा ऑप्शन 68 का करेक्ट होगा। जी हाँ, तो क्वेश्चन स्क्रीन पे आ चुका है, क्या बोला जा रहा है यहाँ पे आपको राइट आंसर बताना है कौन सा ऑप्शन होगा। सामाजिक सरलीकरण से तात्पर्य, जी हाँ, क्या तात्पर्य है? तो 68 में ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, दूसरों की उपस्थिति में अपने निष्पादन में सुधार की प्रवृत्ति से। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 69 देख लीजिए क्या बोला जा रहा है। कैलमैन के अनुसार सामाजिक प्रभाव का कौन एक प्रकार नहीं है? जी हाँ, तो कौन सा एक प्रकार नहीं है? तो 69 में ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, आज्ञा पालन। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 69 हो चुका है, 70 देख लीजिए आखिरी क्वेश्चन आज के इस मॉडल सेट का। किसने गौण समूह को एक इस प्रकार परिभाषित किया है कि वैसे समूह जो घनिष्ठता से रहित अनुभव प्रदान करते हैं उन्हें ही गौण समूह कहते हैं। जी हाँ, ये यानी किसने इस परिभाषित किया है? तो सेवेंटी का ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा नहीं, ऑगबर्न और नीमकॉफ ने। जी हाँ, तो इसी क्वेश्चन के साथ हम लोगों ने जो आज का इंपॉर्टेंट मॉडल सेट है वो बिल्कुल कंप्लीट कर लिया। अगर आपने पूरे क्लास को नहीं किया तो आपको पूरे क्लास को करना जरूरी है, क्योंकि हम लोग इस मॉडल से जितने भी सारे क्वेश्चन कवर किए ये सारे क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, और यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे और मैंने जितने भी क्लासेस आपकी psychology के ले चुका है तो आपको सारे को कर लेना जरूरी है। जी हाँ, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में आपको यहीं से पूछा जाएगा, आपको इससे बाहर नहीं आएगा, तो आपको सारे क्लास को एक बार फिर से रिवाइज कर लेना है एग्जाम से पहले पहले। जी हाँ, अगर आप सारे क्लास को करके एग्जाम में बैठेंगे आपका नाइन्टी परसेंट प्लस मार्क्स आएगा। जी हाँ, मैं गारंटी के साथ आपको कहता हूँ, तो आपको पूरे क्लास को करना जरूरी है। और अब तक आपने अगर टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़ा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप लोग जुड़ जाइए, और मैंने लाइव कमेंट में भी पिन कर दिया, आप वहाँ से भी डायरेक्टली जुड़ सकते हैं। जी हाँ, अगर आपको सब्जेक्टिव model paper का सॉल्यूशन चाहिए तो आप लोग टेलीग्राम में मैसेज कीजिएगा, मैं वहाँ पे आपको प्रोवाइड करा दूंगा। चलिए, और आप लोग कमेंट बॉक्स में ये भी बताइएगा कि आप लोगों ने 70 क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन के आंसर करेक्ट किए हैं। तो यहाँ तक बने रहने के लिए आप सबका धन्यवाद। फिर मिलेंगे हम लोग अगली क्लास में। Till then bye bye, tata, see you on the next class.